Hello everyone, good evening, welcome back to Parcham. आज हम अपने बहुत ही ज़्यादा बर्निंग मुद्दे पर डिस्कशन करने वाले हैं जो कि आपके इंटरनेशनल रिलेशन से इम्पोर्टेंस रखता है और भारत के साथ इसकी क्या स्थिति है वो भी हम यहाँ पे समझने की कोशिश करेंगे। तो हमारी न्यूज़ है रशियन ट्रूप इन Kazakhstan. यहाँ पे Kazakhstan में क्या क्राइसिस है, Kazakhstan के लोग किस बात पे प्रोटेस्ट कर रहे हैं, क्यों Kazakhstan के प्राइम मिनिस्टर ने रिजाइन कर दिया है, क्या वाकई में Russia फिर से यूएसएसआर बनने की कगार में है या फिर वापस से वो यूएसएस, यूएसएसआर बनाने की कोशिश कर रहा है। तो इन सारी बातों को आज हम जानेंगे, हम नाटो के बारे में सीखेंगे, हम CSTO के बारे में सीखेंगे। तो काफ़ी कुछ यहाँ पे डिस्कशन करने के लिए और सबसे इंपॉर्टेंट बात जो डिस्कशन करने के लिए कि हम इस न्यूज़ पे क्यों डिस्कशन कर रहे हैं, क्योंकि Kazakhstan हमारे लिए क्या इंपॉर्टेंस रखता है, भारत के क्या डिप्लोमेटिक या पॉलिटिकल रिलेशन है, कौन सी ट्रिटीज हमने Kazakhstan के साथ करके रखी हुई है, उन सारी बातों पे आज हमें डिस्कशन करना शुरू करना है। तो आइए हम सेशन की शुरुआत करते हैं। तो यहाँ पर न्यूज़ है आपके पास कि Kazakhstan protest, over 160 persons die in government continuous brutal crackdown. यहाँ पे Kazakhstan में जो है वो पिछले 2 जनवरी से, सेकेंड ऑफ जनवरी से लगातार प्रोटेस्ट चलता जा रहा है। बहुत सारे जो प्रोटेस्टर्स हैं उनकी जानें गई हैं, जो गवर्नमेंट प्रॉपर्टी उसको डिस्ट्रॉय किया गया है। साथ ही साथ जो ऑयल, क्योंकि हमारा जो Kazakhstan है वो ऑयल एंड नेचुरल गैसेस के लिए ही जाना जाता है, क्योंकि यहाँ पे बहुत बड़ा नेचुरल गैसेस और ऑयल रिजर्व है, तो उसको भी अटैक करने की कोशिश की गई है। यूरेनियम की माइंस पे भी अटैक करने की कोशिश की गई है। और नूर सुल्तान जो यहाँ पे प्रेसिडेंट के रूप में काम कर रहे थे 2019 तक, उनके काफ़ी सारे स्टैच्यूज जो हैं वो बने हुए थे Kazakhstan में, उन सबको भी डिस्ट्रॉय करने की कोशिश की गई है और उनको डिस्ट्रॉय किया भी गया है। तो रीज़न क्या है प्रोटेस्ट का, क्या चाहती है Kazakhstan की जनता, हम वहाँ पे डिस्कशन करेंगे। लेकिन मैं इतनी बात तो ज़रूर जानती हूँ कि अगर हमारा देश है भारत, और भारत में अगर कोई भी बड़ी कंट्री अपनी ट्रूप को डिप्लॉय करती है, अपनी ट्रूप्स को डिप्लॉय करती है, तो ये अच्छा संकेत नहीं माना जाता है, अच्छा इंडिकेशन नहीं माना जाता है। या फिर कोई दूसरी बड़ी कंट्री, कोई पावरफुल नेशन बहुत ज़्यादा इन्वेस्टमेंट हमारे देश में करता है और हमारी प्रॉपर्टी को एक्वायर करने की कोशिश करता है, तो ये भी एक बहुत अच्छा संकेत नहीं माना जाता। तो यहाँ पे दो हमारे पास पावर हैं, एक का नाम है Russia और दूसरे का नाम है यूएसए। तो यूएसए ने लगभग सिक्सटी बिलियन डॉलर का इन्वेस्टमेंट Kazakhstan में करके रखा हुआ है, ठीक है। और यहाँ पे Russia ने अपनी ट्रूप को भी डिप्लॉय करके रखा हुआ है Kazakhstan में। तो बिल्कुल अफगानिस्तान जैसी कंडीशन बन गई है कि Russia ने पहले Kazakhstan, अफगानिस्तान में अपनी ट्रूप को डिप्लॉय करके रखा था, जैसे ही Russia बाहर निकला यूएसए ने अपनी ट्रूप को डिप्लॉय कर दिया और उसके बाद आज आप अफगानिस्तान की हालत जो है वो देख सकते हैं। तो अफगानिस्तान की हालत पर डिस्कशन करने के लिए हम हमेशा नज़र डालते हैं सेंट्रल एशियन कंट्रीज पे, जिसमें एक Kazakhstan भी आता है।
तो अगर हम पॉलिटिकल पॉइंट ऑफ व्यू से देखते हैं, भारत की बाउंड्रीज के बारे में डिस्कशन करते हैं, तालिबान के बारे में डिस्कशन करते हैं, तो उसके लिहाज से भी Kazakhstan एक बहुत important and crucial role play करता है। तो आइए हम सीखते हैं कि Kazakhstan में प्रोटेस्ट किस बात पे चल रहा है। हम भारत के लोग कितने अच्छे हैं, जनरली हमारे देश में कितनी महंगाई बढ़ रही है, इन्फ्लेशन कितना बढ़ रहा है, लेकिन तो भी कोई रोड पे नहीं आता, इन्फ्लेशन नहीं आ, के लिए कोई प्रोटेस्ट नहीं करता। या फिर हम बात करते हैं कि अभी जो कोविड नाइन्टीन के बाद जो भी सिचुएशन बनी है, जो भी इकोनॉमिक स्लो डाउन देखने को मिला है, ऐसा नहीं कि केवल इंडिया में है, दूसरे बड़े-बड़े जो नेशन है, जो बढ़ी हुई इकोनॉमी है, उनमें भी आपको एक क्राइसिस देखने को मिले हुए हैं। अ, अच्छा, हमारे यहाँ पे भी एलपीजी गैस सिलेंडर का यूज़ करते हैं। अभी तो उज्ज्वला जो योजना है प्रधानमंत्री के, उसके अंतर्गत तो बहुत ज़्यादा एलपीजी गैस सिलेंडर को डिस्ट्रीब्यूट करने का भी काम किया जा रहा है। एलपीजी क्या होता है? लिक्विफाइड पेट्रोलियम गैस होती है। बेसिकली जहां पर oil and gas, natural gases reserve होते हैं, जहां पे ऑयल रिजर्व है, तेल के कुएं हैं, वहां पर नेचुरली आपके पास नेचुरल गैसेस होती हैं, मतलब एलपीजी गैस होती है। इसमें आपका methane, propane, butane, maintain, pentane जो है वो ये सभी गैसेस जो है आपकी नेचुरल गैस की कैटेगरी में आती हैं। ठीक है, हमारे देश में एलपीजी गैस सिलेंडर का यूज आप क्यों करते हैं? खाना बनाने के लिए करते हैं, बिल्कुल घरों में यूज किया जाता है एलपीजी गैस सिलेंडर। क्या रेट चल रहा है एलपीजी का? तो अराउंड 850 900 का आपको सिलेंडर घर में पड़ता है, जिसमें 14 लीटर जो है वो गैस फिल होती है। यही रेट चल रहा है। चलो हम बात करते हैं Kazakhstan में। तो जब यहाँ पर ऑयल रिसोर्सेज बहुत ज़्यादा है, यहाँ पे नेचुरल गैसेस भी बहुत ज़्यादा है, तो यहाँ के लोग खाना बनाना तो छोड़िए, जो गाड़ियाँ होती हैं, जो व्हीकल्स होते हैं, उनमें भी पेट्रोल, डीजल, गैसोलीन की जगह एलपीजी का यूज़ करते हैं अब गाड़ियों को चलाने के लिए। कहाँ पर? Kazakhstan में। तो Kazakhstan में जो है वो ऑयल प्राइजेस और जो एलपीजी गैस के प्राइजेस है वो अचानक से बढ़ गए, इंक्रीज कर दिए गए फर्स्ट ऑफ जनवरी में। इसलिए सेकेंड ऑफ जनवरी से यहाँ पर लगातार प्रोटेस्ट चल रहा है। अगर हम यहाँ पे देखें, मान लेते हैं अगर टेन रुपीज यहाँ पर एलपीजी गैस सिलेंडर के प्राइस थे, तो बढ़ा के कितने कर दिए? ट्वेंटी रुपीज कर दिए हैं। आप इसको ऐसे मान के चलिए, अगर हम भारत की बात करते हैं, अगर 800 या 900 रुपी का आपको 14 लीटर सिलेंडर पड़ता है, मतलब एक लीटर गैस आपको अराउंड 60 टू 65 रुपीज़ की पड़ती है। यहाँ पर एक लीटर के गैस के क्या प्राइजेस हैं? टेन रुपीज़ है, जिनको बढ़ाकर ट्वेंटी रुपीज़ कर दिया गया, जो अपने आप में एक हाई रेट अगर हम Kazakhstan की दृष्टि से देखें तो वो हो जाता है। तो इन लोगों ने क्या है, प्रोटेस्ट करना शुरू कर दिया Kazakhstan के लोगों ने। तो a sudden spike in the price of the car fuel at the start of year trigger the first protest in the remote oil town in the west. ठीक है, तो इसलिए ये प्रोटेस्ट होना शुरू हुआ सेकेंड ऑफ जनवरी से, जो Kazakhstan के वेस्ट रीजन में शुरू हुआ, फिर साउथ वेस्ट रीजन में भी ये प्रोटेस्ट बढ़ता चला गया। ठीक है, पहली जो सिटी थी प्रोटेस्ट करने की वो जेंजियान प्रोविजंस था, जहां पर ये प्रोटेस्ट हुआ। और यहाँ पर ये प्रोटेस्ट हुआ, सभी लोग रोड पे आना शुरू हुए। उसके बाद लोग इक्वलिटी की बातें, पॉवर्टी की बातें और करप्शन की बातें भी करना शुरू कर दिए।
हम जानते हैं कि जो Kazakhstan है वो यूएसएसआर का हिस्सा था। 1991 में जब यूएसएसआर टूटता है तो 15 कंट्रीज बनती हैं और उन 15 कंट्रीज में एक कंट्री जो होती है वो Kazakhstan भी होती है। तो उस समय से 2019 तक, 2019 तक, उस समय से 2019 तक वहाँ पे जो प्रेसिडेंट है वो कौन है, वो कौन थे? नूर सुल्तान थे। इसलिए तो हमने Kazakhstan की जो कैपिटल थी अस्ताना, उसका भी नाम चेंज करके क्या कर दिया था? नूर सुल्तान कर दिया था। मतलब प्रेजेंट डेट में Kazakhstan की कैपिटल क्या है? नूर सुल्तान है। और काफ़ी ज़्यादा स्टैच्यूज भी उनके बने हुए थे। 2019 में वो पावर से हट जाते हैं और नए प्रेसिडेंट अपॉइंट किए जाते हैं, लेकिन फिर भी उनकी जो पावर है, उनका जो डिक्टेटर नेचर है वो पॉलिटिक्स में देखने को मिलता है। तो जनता उससे भी काफ़ी नाराज़ है, वो चाहती है कि प्योर डेमोक्रेसी हो और ये जो ओल्ड पर्सन है, मतलब ये जो नूर सुल्तान है, उनको पॉलिटिक्स से हटा दिया जाए, ये भी जनता चाहती है और ये भी प्रोटेस्ट का मुद्दा निकल के सामने आता है। Although the decision was taken 3 years ago, क्या डिसीजन लिया था Kazakhstan ने कि मार्केट बेस्ड जो प्राइस होंगे उसके अकॉर्डिंगली एलपीजी और ऑयल के गैसेस के जो भी रेट है वो डिसाइड किए जाएंगे, लेकिन सडन सेकेंड ऑफ जनवरी को इसके रेट बढ़ जाते हैं। यहाँ पे जो करेंसी चलती है Kazakhstan में वो 10 चलती है, तो 60 10 से 120 10 जो है वो सेकेंड जनवरी को एलपीजी के रेट कर दिए गए, जिसके कारण प्रोटेस्टर रोड पे आ गए और प्रोटेस्ट करना शुरू कर दिए। इस प्रोटेस्ट के बाद जो है वो ऑयल फील्ड जो है वहाँ को उनको भी जलाने की कोशिश की गई। अगर उन फील्ड को जला दिया गया तो जो भी इंटरनेशनल लेवल पे ऑयल का एक्सपोर्ट किया जाता है Kazakhstan से, उस पर भी इफेक्ट पड़ेगा। जब उस पर इफेक्ट पड़ेगा तो ऑयल के प्राइसेस अपने आप हाइक हो जाएंगे और जब ऑयल और एलपीजी गैस के प्राइस हाइक होते हैं तो ऑब्वियसली पूरे वर्ल्ड लेवल पे इन्फ्लेशन देखा जाता है। तो हालांकि वो इस रीज़न पे पहुंच नहीं पाए, उसके पहले उनको रोक लिया गया, लेकिन आसपास का जो इंफ्रास्ट्रक्चर था, तो वैन्स वगैरह थी, जो ट्रक वगैरह थे जिनके जरिए इस ऑयल को एक्सपोर्ट किया जाता था, उन सभी को क्या कर दिया, बर्न कर दिया गया प्रोटेस्टर्स के द्वारा। अब गवर्नमेंट क्या करेगी ज़रा वो भी हम देखेंगे। तो यहाँ पे हमने वही डिस्कशन किया कि फॉर्मर जो प्रेसिडेंट है नूर सुल्तान, जो कि डिक्टेटर के रूप में 1991 से नाइनटीन, अ, 2019 तक प्रेसिडेंट के रूप में काम कर रहे थे, और पब्लिक उनको भी यहाँ पर जिनका डिक्टेटर नेचर है पॉलिटिक्स से वो हटाना चाहती है। और उन्होंने प्रोटेस्टर्स ने यहाँ पर देखिए स्लोगन भी दिया है, old man out. Old man किसके बारे में बात हो रही है? नूर सुल्तान के बारे में बात हो रही है, और उनकी स्टैच्यूज को भी यहाँ पे डिमोलिश किया गया है। तो अब पावर में कौन है प्रेसिडेंट? प्राइम मिनिस्टर ने तो इस्तीफा दे दिया, रिजाइन कर दिया। अब प्रेसिडेंट कौन है यहाँ पे Kazakhstan के? तो आप देखेंगे कसिम जोमार्ट तोकेव जो है वो यहाँ पे गवर्नमेंट को रन कर रहे हैं। जैसे ये प्रोटेस्ट भड़कना शुरू हो गया, अब गवर्नमेंट को कुछ तो एक्शन लेना पड़ेगा, क्योंकि गवर्नमेंट अब डर चुकी है कि कहीं बिल्कुल ही यहाँ की गवर्नमेंट क्लैश ना हो जाए, बिल्कुल ही ऐसा ना हो कि हमको पूरी सरकार छोड़नी पड़े, है ना। तो ऐसी कोई कंडीशन ना आए जैसे कि यूक्रेन, यूक्रेन वगैरह में आई कंडीशन, ऐसी कंडीशन से बचने के लिए अब यहाँ पे एक्शन लेने की ज़रूरत है। तो एक्शन लेने के लिए यहाँ पर प्रेसिडेंट जो है वो आते हैं और वो पहले तो इलेक्ट्रिक शटडाउन करते हैं कि लोग जो है वो घर में रहें, घर से बाहर ना निकलें। उसके बाद होता क्या है, जब भी प्रोटेस्ट शुरू होते हैं तो एक वायरल या फेक न्यूज़ भी स्प्रेड होना शुरू होती है, जिससे जो जनता होती है वो और भी ज़्यादा एग्रेसिव होती है। तो उसके बाद उन्होंने क्या किया, पूरे देश में इंटरनेट कनेक्टिविटी को ख़त्म कर दिया, इंटरनेट को बैन कर दिया गया और बहुत सारे एप्लीकेशन और सर्विसेज को भी बैन कर दिया गया by the government of Kazakhstan. अब हम देखेंगे कि इसका हमारी इकोनॉमी पे या पूरे वर्ल्ड में इस बैन होने का, इस इंटरनेट सर्विसेज का स्टॉप होने का क्या यहाँ पर आप इंपॉर्टेंट न्यूज़ निकल के आती है, अभी हम वो भी समझेंगे। इसके बाद देखिएगा एक ऑर्गेनाइजेशन है, जैसे कि नाटो एक ऑर्गेनाइजेशन है, वैसे ही CSTO collective security treaty organisation भी एक ऑर्गेनाइजेशन है जिसमें सिक्स मेंबर है और जिसका हेड ऑफिस Russia में देखने को मिलेगा। तो जैसे कि यहाँ पे अगर कोई भी मेंबर नाटो का मेंबर है और कंट्री नाटो की मेंबर है, अगर कोई दूसरी कंट्री नाटो कंट्री के ऊपर अटैक करती है तो माना जाता है कि अमेरिका के ऊपर अटैक कर दिया और अमेरिका की जो ट्रूप्स है, मिलिट्री है, वो एक्टिवेट हो जाती है। वैसे ही CSTO एक संगठन है, वो ये कहता है कि हमारे जो मेंबर है अगर इनके बीच में कोई भी एक्टिविटी होती है तो हमारी मिलिट्रीज आगे आएंगी और पीस बनाने की कोशिश करेंगी। ये CSTO का काम है। इसको हेड कौन कर रहा है, तो उसको Russia हेड कर रहा है। तो जो Kazakhstan के प्रेसिडेंट है, Kazakhstan भी CSTO का मेंबर है और Russia भी इसका मेंबर है। तो Kazakhstan के प्रेसिडेंट ने CSTO मतलब Russia को कहा कि आप पीस मेकिंग के लिए अपने ट्रूप्स को डिप्लॉय कर दीजिए। तो लगभग Russia के 3000 ट्रूप्स को डिप्लॉय कर दिया गया Kazakhstan में, ठीक है। और इन लोगों को एक ऑर्डर भी दिया गया, प्रेसिडेंट के द्वारा ऑर्डर दिया गया कि जितनी भी कंट्री की ट्रूप यहाँ पर आई हैं, और इनफैक्ट जो Kazakhstan की ट्रूप है उनको ऑर्डर है कि कोई भी पर्सन अगर आपको प्रोटेस्ट करता हुआ रोड पे दिखता है आप उसको शूट कर दो, किल कर दो, मारने का ऑर्डर दे दिया। तो ये बात तो यूनाइटेड नेशन में पहुंच गई। यूनाइटेड नेशन कहता है ये बात तो गलत है, लेकिन चाइना चाइना कहता है नहीं नहीं बिल्कुल यार, शांति बनाने के लिए दो चार लोगों को मारना पड़े तो मार दो, लेकिन प्रोटेस्ट तो रुकना चाहिए, देश की कंडीशन खराब नहीं होनी चाहिए। तो इस तरीके से एक डिबेट तो आपको यहाँ पर ये देखने को मिलेगी कि इन्होंने ये ऑर्डर दे दिया कि रशियन ट्रूप को यहाँ पे ऑर्डर दे दिया गया है कि अगर कोई पर्सन दिखता है तो उसको मारने का, शूट करने का, शूट विदाउट वार्निंग, ये ऑर्डर दे दिया गया है। तो यहाँ पर यह भी बहुत बड़ा डिबेट का मुद्दा बना हुआ है। इनफैक्ट यहाँ पर Russia एलिगेशन लगा रहा है अमेरिका पे कि अमेरिका की ये साजिश है कि अमेरिका जो है उसके ये जो प्रोटेस्ट चल रहा है उसके पीछे रीज़न कौन है, अमेरिका है, ऐसा Russia कहता है। तो यहाँ पे अमेरिका के व्हाइट हाउस ने भी एक स्टेटमेंट जारी किया है कि एक बहुत ही क्रेजी अनाउंसमेंट की गई है Russia के द्वारा, एक बहुत ही क्रेजी स्टेटमेंट दिया गया है, हमारा यहाँ पे कोई कंट्रीब्यूशन नहीं है। जबकि यहाँ पे अमेरिका एलिगेशन लगाता है Russia पे कि Russia ने तब तो ट्रूप भी डिप्लॉय कर दी है, अब ये जो अल्मेटी एयरपोर्ट है उसको भी सिक्योर कर लिया गया है बाय द रशियन ट्रूप। तो यहाँ पर वो बोल रहा है कि Russia जो है वो वापस से यूएसएसआर बनाना चाहता है, जैसे उसने क्रीमिया जो यूक्रेन का हिस्सा था क्रीमिया उसको एक्वायर कर लिया है, कब्जे में कर लिया है, वैसे ही Kazakhstan के हिस्से को भी Russia जो है वो लेना चाहता है। ये एलिगेशन यूएसए के द्वारा Russia पे इम्पोज किए गए हैं, क्योंकि दोनों ही अपने आप में बहुत ही पावरफुल नेशन माने जाते हैं।
ठीक है, तो यहाँ पर शूट विदाउट वार्निंग का ऑर्डर जो है वो गवर्नमेंट के द्वारा दिया गया। अब यहाँ पे अल्मेटी एयरपोर्ट का अपना इंपॉर्टेंट सिग्निफिकेंस है। क्यों है? क्योंकि जैसे कि भारत की फाइनेंशियल कैपिटल मुंबई को माना जाता है, वैसे अल्मेटी जो है वो फाइनेंशियल कैपिटल Kazakhstan की मानी जाती है। क्लियर? तो ये पूरी कंडीशन यहाँ पे आपको देखने पर भी, देखने को मिली और इसलिए ये प्रोटेस्ट लगातार बढ़ता ही चला जा रहा है। Kazakhstan is experience, experiencing the worst street protest the country has seen since gaining independence three decade ago. तो जब इतने ज़्यादा साल, तीन डिकेड से ज़्यादा का समय हो गया, उसके बाद इतना मास प्रोटेस्ट पहली बार Kazakhstan की गवर्नमेंट को फेस करने को मिल रहा है। क्लियर हो गई इतनी बात। अब हम बात कर लेते हैं CSTO के बारे में। जैसा कि मैंने कहा कि छह कंट्रीज हैं इसमें members, Armenia, Belarus, Kazakhstan, Kyrgyzstan, Russia और तजाकिस्तान। अब यहाँ पर एक और क्वेश्चन मार्क ये बना कि जब अजरबैजान और अर्मेनिया की फाइट चल रही थी तब क्यों नहीं Russia आया अर्मेनिया को बचाने के लिए, तब क्यों ये CSTO का मेंबर एक्टिवेट नहीं हुआ? लेकिन जैसे ही Kazakhstan की बात हुई, Russia ने अपनी ट्रूप डिप्लॉय करना शुरू कर दी और ये एक्टिवेट हो गया। तो एक एलिगेशन Russia के ऊपर ये भी लगाया जा रहा है। ठीक है, ऑब्जर्वर कौन है? अफगानिस्तान और सर्बिया है और पॉसिबल कैंडिडेट जो है वो ईरान है। तो आपको ये छह कंट्री के नाम याद रखने जो CSTO के मेंबर है, मतलब Kazakhstan और Russia इसके मेंबर है, इसलिए इस ट्रूप को डिप्लॉय किया गया है। अब थोड़ी सी बात और हम CSTO के बारे में बात करते हैं तो हमको पता है कि यूएसएसआर टूटने के बाद 15 कंट्रीज बनती 1991 में। तो ये जब कोल्ड वॉर खत्म होती है तो जो यहाँ पे फाइव अलायंस हैं, Russia एंड फाइव अलायंस जो है वो मिलके ये डिसाइड करती हैं कि हमारे पास भी एक ऑर्गेनाइजेशन होना चाहिए जो हम अपने हितों की रक्षा कर सकें। अगर हमारे ऊपर कोई भी अटैक होता है या कुछ भी हमारे देश में इंटरनल डिस्टर्बेंस होता है तो हाँ, हम अपनी मिलिट्री को डिप्लॉय कर सकें, पीसफुल एक्शन ले सकें। इसलिए यहाँ पर एक ऑर्गेनाइजेशन बनाया गया जिसका नाम है CSTO, जो कि फिफ्टींथ मई 1992 को बना, लेकिन फोर्स में कब आया? 1994 में ये फोर्स में आया। क्लियर। इसके बाद आपने देखा होगा 2002 में भी अमेरिका ने अफगानिस्तान पे कब्जा कर लिया था और ट्रूप को डिप्लॉय कर दिया था, तो उसके बाद से काफ़ी एक्टिव है ये ऑर्गेनाइजेशन। अब यहाँ पे उज्बेकिस्तान भी एक कंट्री के रूप में हुआ करता था, लेकिन 2012 में उज्बेकिस्तान ने इस अलायंस को क्विट कर दिया था। तो अभी अगर बात करते तो केवल सिक्स ही मेंबर कंट्रीज हैं। कौन कौन है? Armenia, Belarus, Kazakhstan, Kyrgyzstan, Russia और तजिकिस्तान है। ठीक है, अब Russia के पास इसकी पावर है, Russia के पास वीटो पावर भी है, Russia के पास बहुत सारी यहाँ पर फैसिलिटी दी गई है और इसका हेड ऑफिस भी Russia में है। और जो प्रेसिडेंट है व्लादिमीर पुतिन, वो भी लंबे समय से प्रोटेक्स, प्रोटेस्ट का सामना कर रहे हैं, उनकी भी इकोनॉमिक कंडीशन अच्छी नहीं है और अपकमिंग इलेक्शन के लिए अब वहाँ की जनता को कुछ तो देना पड़ेगा। तो ऐसा बोला जा रहा है कि जनता को बदले में यूएसएसआर मिलने वाला है, ऐसा भी एलिगेशंस लगाए जा रहे हैं। President Vladimir Putin has long claimed that Kazakhstan like Ukraine is not a real country and indeed simply part of the greater Russian world. ये स्टेटमेंट भी व्लादिमीर पुतिन ने इशू किया है। तो इसका हम क्या मतलब निकालें कि ये यूक्रेन के बाद, क्रीमिया के बाद क्या अगला नंबर Kazakhstan का है? क्योंकि अगर आप इस पूरे मैप को समझते हैं तो ये पूरा यूएसएसआर का रीजन हुआ करता था तो यहाँ पर अगर आप यूक्रेन का इस पार्ट को देखेंगे या फिर Kazakhstan के आप इस पार्ट को देखेंगे तो यहाँ पर जो लोग रहते हैं वो रशियन कल्चर को ही फॉलो करते हैं। ये रशियन, Russia में ही आ, मिलने की कोशिश करते रहते हैं। तो यहाँ पे Russia की पॉलिसी ये है, या तो इस पूरे नेशन को अपने में मिला लिया जाए या फिर इस नेशन के बंटवारे कर दिए जाए, क्योंकि जब प्रोटेस्ट भड़कता है तो फिर सेपरेट कंट्री की डिमांड भी शुरू हो जाती है। तो ये जो आपका नदर्न पोर्शन है Kazakhstan का, यहाँ पे Russia को फॉलो करने वाले लोग रहते हैं। हो सकता है वो फ्यूचर में डिमांड करने लगे कि हमें सेपरेट कंट्री बनना और उसके बाद Russia इनको अपने में शामिल कर ले। तो ऐसी पॉसिबिलिटी भी बन सकती है जैसे कि यूक्रेन में बनी थी। यूक्रेन का ये जो ईस्टर्न एरिया है, यहाँ पे भी Russia के सपोर्टर्स थे और उन्होंने सेपरेट कंट्री की डिमांड भी की थी और उसके बाद ये पूरा एरिया भी एक्वायर कर लिया गया है बाय the Russia. तो क्या भविष्य में ऐसा हो सकता है? तो आप देख सकते हैं कि ये 15 कंट्री मिलके ही यूएसएसआर कहलाती थी, लेकिन 1991 के बाद अब ये यूएसएसआर नहीं रही हैं और लगातार व्लादिमीर पुतिन वापस इसे ग्रेटर रशियन बनाने की कोशिश करते रहते हैं। अब यहाँ पे अगर हम बात करते हैं तो देखिए ये यूक्रेन, यूक्रेन का ये हिस्सा है जो क्रीमिया है, ये 2014 में ही Russia ने एक्वायर कर लिया था और अब ये दो प्रोविजंस जो आपको यूक्रेन के दिख रहे हैं इनको भी Russia ने एक्वायर कर लिया है। क्लियर है? इतनी चीज़ें हमको क्लियर हो चुकी हैं। आइए अगली बात करते हैं नाटो के बारे में। अब इसकी चर्चा क्यों निकल के आई है? क्योंकि यूक्रेन लगातार पूरा जोड़-तोड़ कोशिश कर रहा है कि यूक्रेन जो है वो नाटो का मेंबर बन जाए। यूक्रेन ने बहुत कोशिश की कि वो नाटो का मेंबर बन जाए, क्योंकि नाटो का अगर मेंबर है कोई कंट्री और अगर उस पर कोई दूसरी कंट्री अटैक करती है तो ये माना जाता है कि अमेरिका पे अटैक हुआ है और अमेरिका की फिर जो सेना है, मिलिट्री है, वो एक्टिव हो जाती है, वो फोर्स में आ जाती है। तो यहाँ पे Russia लगातार प्रोटेस्ट कर रहा है कि नहीं, यूक्रेन को नाटो का मेंबर नहीं बनना चाहिए और नाटो लगातार कोशिश कर, यूक्रेन लगातार कोशिश कर रहा है कि हम नाटो में शामिल हो जाएं। इसलिए यहाँ पे नाटो भी चर्चा में आया है। तो देख लेते हैं नाटो क्या है। तो नाटो जो है वो नॉर्थ अटलांटिक ट्रिटी ऑर्गेनाइजेशन है, जो कि फोर्थ ऑफ अप्रैल 1959 में बनी थी और जिसका हेड ऑफिस आपको ब्रुसेल्स बेल्जियम में देखने को मिलता है। और ये जो है वॉशिंगटन ट्रिटी के अंतर्गत नाटो को बनाया गया था। इसमें अगर हम बात करते हैं तो थर्टी नॉर्थ अमेरिकन और यूरोपियन कंट्रीज शामिल होकर नाटो कहलाती हैं। क्लियर हो गई इतनी चीज़ें। अब हम इतनी न्यूज़ को क्यों पढ़ रहे हैं, हमारे लिए क्या बेनिफिट है या Kazakhstan क्यों इंपॉर्टेंट है, हम इस बारे में भी चर्चा करते हैं। तो Kazakhstan के बारे में एक इंटरेस्टिंग फैक्ट आपको पता होना चाहिए कि Kazakhstan दुनिया की सबसे बड़ी लैंडलॉक कंट्री है, जो कि Russia, चाइना और उज्बेकिस्तान के साथ बाउंड्री को शेयर करती है। 1991 में ये इंडिपेंडेंट हुई थी सोवियत यूनियन से और सब तब से एक पार्टी जो एग्जिस्ट कर रही है वो नूर सुल्तान की पार्टी 2019 में। 2020 की अगर वर्ल्ड BANK की रिपोर्ट के बारे में बात करते हैं तो लगभग 2 करोड़ की जनता यहाँ पर निवास करती है, पॉपुलेशन लगभग 2 करोड़ की है और ये नाइन्थ लार्जेस्ट कंट्री है वर्ल्ड की in the based of land mass. यहाँ पे ऑयल एंड गैस के रिजर्व पाए जाते हैं, ठीक है। अगर यहाँ की लैंग्वेज देखें तो कजाक और रशियन लैंग्वेज बोली जाती है। अगर इसकी जीडीपी देखें तो देखिए बहुत बड़ी जीडीपी है इसकी, 171 बिलियन डॉलर की जीडीपी है।
ठीक है, करेंसी देखें तो टेंग इसकी करेंसी है, नूर सुल्तान कैपिटल आपको देखने को मिलेगी और basically coal, agriculture, oil, mining, natural gas के लिए Kazakhstan को जाना जाता है। ठीक है, ये नाइन्थ बिगेस्ट ऑयल एक्सपोर्टर भी है और प्रोड्यूस करती है लगभग 85.7 मिलियन टन। इन 2001 में इसका इतना प्रोड्यूस हुआ था। It is the world tenth largest producer of the coal, largest producer है कोल की, और उसके बाद सेकंड लार्जेस्ट माइनर है बिटकॉइन की। अब देखिएगा जैसे ही यहाँ पे प्रोटेस्ट शुरू होता है Kazakhstan में और गवर्नमेंट एक्शन में आती है और कहती है कि इंटरनेट सर्विसेज को हम बंद कर देंगे, तो इंटरनेट सर्विसेज जब बंद हो गई, कंट्री में ब्लैक, ब्लैकआउट हो गया, तो यहाँ पे अब बिटकॉइन की माइनिंग कैसे होगी? क्योंकि बिटकॉइन की माइनिंग करने के लिए सेवरल कंप्यूटर की ज़रूरत होती है, लगातार इलेक्ट्रिसिटी सप्लाई की ज़रूरत होती है, तो ये कंप्यूटर बंद हो गए तो बिटकॉइन की माइनिंग भी बंद हो गई, जिससे बिटकॉइन के जो प्राइजेज है वो भी डाउन होना शुरू हो गए। तो ये इफेक्ट भी देखा गया Kazakhstan के शटडाउन के बाद या फिर प्रोटेस्ट के बाद। क्लियर है? तो हमने देखा कि नाइन्थ लार्जेस्ट कंट्री है वर्ल्ड में, सिक्स रिचेस्ट नेचुरल रिसोर्स में कंपनी है, थर्ड, थर्ड नंबर की फास्टेस्ट ग्रोइंग इकोनॉमी है Kazakhstan की। ठीक है, ये कुछ फैक्ट्स भी हमको Kazakhstan के बारे में पता है। आइए अब हम अगली बात करते हैं हमारे लिए क्या इंपॉर्टेंट है। तो हमारे लिए इंपॉर्टेंट है कि अभी हम 26 जनवरी रिपब्लिक डे पे हमने ये जो फाइव हमारी सेंट्रल एशियन कंट्रीज हैं उनके रिप्रेजेंटेटिव को एज अ चीफ गेस्ट हमने भारत में बुलाया है और इन्विटेशन भी भेजे जा चुके हैं। अब देखना ये है कि इतना बड़ा जो पॉलिटिकल क्राइसिस आया हुआ है, प्रोटेस्ट चल रहा है, तो Kazakhstan के लीडर क्या भारत में चीफ गेस्ट के रूप में रिपब्लिक डे में शामिल हो पाएंगे या नहीं? क्योंकि हमने Kazakhstan, किर्गिस्तान, तजाकिस्तान, तुर्कमेनिस्तान और उज्बेकिस्तान के जो लीडर्स हैं उनको रिपब्लिक डे में as a chief guest invite किया है। अगर हम बात करते हैं जुलाई 2015 में नरेंद्र मोदी वो पहले प्राइम मिनिस्टर बने थे जिन्होंने फाइव सेंट्रल एशियन कंट्री को एक सिंगल ट्रिप में कवर किया था। थोड़ी सी अगर और हम बात करते हैं, क्या पहले भी हमने Kazakhstan के रिप्रेजेंटेटिव को रिपब्लिक डे या किसी भी इनविटेशन में बुला, इनविटाइ-, इनविटेशन दिया है, तो बिल्कुल आंसर हो जाएगा सही। अगर हम नूर सुल्तान जो Kazakhstan के प्रीवियस प्रेसिडेंट थे उनको 2009 में हमने रिपब्लिक डे में एज अ चीफ गेस्ट बुलाया था, इन्वाइट किया था। साथ ही साथ अगर हम बात करते हैं Kazakhstan के बारे में, तो Kazakhstan में यूरेनियम के भी रिसोर्सेज हैं और यूरेनियम के लिए भी हमने जो है वो ट्रिटी साइन करके रखी हुई है Kazakhstan के साथ कि वो हमको 2015 में ट्रिटी हुई थी कि वो हमको 5000 टन जो है वो यूरेनियम देगा न्यूक्लियर रिएक्टर के लिए। तो जब हम भारत एक सस्टेनेबल गोल को अचीव करने की कोशिश कर रहा है, जब भारत कह रहा है कि 2070 तक हम जीरो कार्बन इमिशन करेंगे, तो न्यूक्लियर रिएक्टर को रन करने के लिए, न्यूक्लियर एनर्जी को जनरेट करने के लिए हमको यूरेनियम की ज़रूरत है। तो क्या इस ट्रिटी का भी आने वाले समय में इफेक्ट पड़ेगा? क्या हमारे इस गोल को अचीव करने में ये सारे प्रोटेस्ट हर्डल्स बनेंगे? तो ये भी भविष्य में ही हमको देखने को मिलेगा। ठीक है, अगर हम बात करते हैं रिलेशन बनाने की, तो जैसे ही ये कंट्री आज़ाद होती है 1991 में, तभी हमारे जो प्राइम मिनिस्टर होते हैं पीवी नरसिम्हा राव, इनके साथ इकोनॉमिक और पॉलिटिकल जो रिलेशन बनाने की कोशिश करते हैं और विजिट करना शुरू करते हैं इन इंडिपेंडेंट कंट्रीज़ को। अगर हम बात करते हैं तो पहली बार अटल बिहारी वाजपेयी 2003 में Kazakhstan में विजिट पे गए थे, ठीक है। तो ये भी कुछ न्यूज़ है हमको देखने को मिलती है। साथ ही साथ कजाक जो किर्गिस्तान और Kazakhstan जैसे कंट्री है वो भारत को लगातार जो कश्मीर का मुद्दा है उस पर भी सपोर्ट करते हुए आई हैं और बहुत सारे एग्रीमेंट, चाहे वो ट्रेड और इकोनॉमी से हों, सिविल एविएशन से हों, या फिर सैटेलाइट काजिंट एक्सरसाइज के बारे में बात करते हैं, डिफेंस एक्सरसाइज के बारे में बात करते हैं, या फिर इसरो की बात करते हैं तो इसरो का भी वहाँ पर Kazakhstan के साथ मिलकर कॉन्ट्रीब्यूशन चल रहा था सैटेलाइट को लॉन्च करने का। हमें देखना है कि क्या फ्यूचर में भी ये सारी डील्स जो है वो बनी रहेंगी या फिर गवर्नमेंट चेंज होने के बाद या फिर प्रोटेस्ट के बाद कुछ मेजर चेंजेस होते हैं हमारी डील में, तो ये सब हम देखेंगे। तो जाते जाते एक क्वेश्चन आपके लिए छोड़ते जा रही हूँ कि Kazakhstan इनमें से किस वाटर बॉडी के साथ कनेक्टेड है, Red Sea, Black Sea, Caspian Sea या मेडिटेरियन सी। तो एटलस को एक बार छानिएगा, देखिएगा और बताइएगा Kazakhstan किस वाटर बॉडी के साथ जो है वो बाउंड्री शेयर करता है। तो आई होप आपको ये पूरा मुद्दा समझ में आया होगा। थैंक यू सो मच, हम मिलेंगे नेक्स्ट सेशन में। Take care and bye bye.